Hello student, welcome back to another video. तो हम जो कंटिन्यू कर रहे हैं top 100 questions food nutrition and hygiene की, जो कि इंपॉर्टेंट है BA, B.Sc, B.Com सभी के कोर करिकुलम सब्जेक्ट में ये आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके दो पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं जिसमें हमने 25 25 करके 50 क्वेश्चंस कवर कर लिया है। आज हम 50 क्वेश्चंस के आगे पार्ट नंबर 3 में कवर करने वाले हैं। तो अगर आपने पिछली वीडियोज़ नहीं देखी है तो प्लीज़ चैनल पर विजिट करके ज़रूर देखिए, वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो आइए आगे बढ़ते हैं, समझते हैं। तो 50 नंबर क्वेश्चन तक ऑलरेडी हमने डन कर लिया था पिछली वीडियो में। अब बात करते हैं 51 नंबर क्वेश्चन का। 51 नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि osteoporosis is cause due to deficiency of, ये किसकी डिफिशियंसी के कारण होता है? आपके ऑप्शन है कैल्शियम, लोहा, आयोडीन, जस्ता। तो इन चारों में से 51 नंबर क्वेश्चन के लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, कैल्शियम। अगला क्वेश्चन है आपके पास 52 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे vitamin A is majorly available in, vitamin A मुख्य रूप से किसमें अवेलेबल है? गाजर और कद्दू में, मक्खन और तेल में, सब्जी और फलों में, या ए और बी दोनों में। तो इन चारों में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 52 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो विटामिन डी जो है ना वो आपको गाजर और कद्दू में भी मिल सकता है एंड मक्खन और तेल में भी मिल सकता है। तो ये हो सकता है आपका D number option correct, but, uh, maximum cases में आप देखोगे मक्खन और तेल से ही जो है ज़्यादा मिलता है, तो बी भी सही हो सकता है, बट आप डी के साथ जा सकते हो। अगला क्वेश्चन है आपके पास 53 नंबर का क्वेश्चन कि in food pyramid is at the lowest of pyramid, यानी कि खाद्य पिरामिड में पिरामिड के सबसे निचले स्थान पे क्या है? आपके ऑप्शन है वसा और तेल, दालें और फलियां, कार्बोहाइड्रेट या इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से राइट आंसर क्या हो जाएगा 53 नंबर क्वेश्चन का? तो ये हो जाएगा आपका जो है पल्स एंड लेगुम्स। ये क्या होता है? यानी कि दालें और फलियां जो होते हैं ना, ये एक बेस तैयार करते हैं। यहाँ से आपको प्रोटीन मिलता है, जैसे एक पिरामिड होता है, पिरामिड का बेस जितना मजबूत होगा, जितना बेटर होगा, उतना ही उसके ऊपर पिरामिड बनाए जा सकते हैं। तो दैट्स इज दिस की यार दालें और फलियां जो है ना वो आपके खाद्य की पिरामिड है। अगला क्वेश्चन है आपके पास 54 नंबर का क्वेश्चन कि which is not a water, अ, जो है सोल्यूबल विटामिन, इनमें से कौन सा वाटर में घुलने वाला विटामिन नहीं है? आपके ऑप्शन है vitamin B, vitamin C, vitamin K या इनमें से कोई नहीं। तो 54 नंबर क्वेश्चन के लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इनमें से कोई भी नहीं जो है जो वाटर में घुलनशील ना हो। अगला क्वेश्चन है आपके पास मेजोर फूड न्यूट्रिशंस आर, भोजन के जो मुख्य पोषक तत्व हैं वो क्या हैं? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा और तेल, कार्बोहाइड्रेट और वसा, या इनमें से सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा 55 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो अगर आप भोजन के, अ, आवश्यक तत्वों में देखोगे तो ये सारे ही कहीं ना कहीं आवश्यक तत्व हैं भोजन के। अगला क्वेश्चन है आपके पास 56 नंबर का क्वेश्चन कि dietary fibres help in, dietary fibres जो हैं, आहारीय फाइबर, ये किस चीज़ में मदद करते हैं? आपके ऑप्शंस हैं अतिरिक्त वसा का अवशोषण में, वजन कम करने में, परिपूर्णता का एहसास देने में, या इनमें से सभी।
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा 56 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो 56 नंबर क्वेश्चन के लिए भी आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। मैंने आपको ऑलरेडी ही बताया था पिछले वीडियो में कि उपर्युक्त सभी जो हो जाए, मतलब या फिर डी नंबर क्वेश्चन में जो सभी वाला आ जाए ना, तो वो 99% सही होता है। अब आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 57 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है a balance diet should have, एक संतुलित आहार के पास होने चाहिए क्या? सभी प्रमुख गौण खाद्य पोषक तत्व, अधिकांश खाद्य समूहों के खाद्य पदार्थों को शामिल करना, या संतुलित मात्रा, या सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए? अभी मैंने बताया है कि अगर उपयुक्त सभी आ गया तो 99% केसेज में बिना सोचे समझे भी आप लगा सकते हो। अगला क्वेश्चन है आपके पास 58 नंबर का क्वेश्चन कि example of major minerals are, प्रमुख खनिजों के उदाहरण क्या है? कैल्शियम, पोटेशियम, फास्फोरस, सोडियम और पोटेशियम, या इनमें से सभी। तो इन चारों में राइट आंसर क्या हो जाएगा 58 नंबर क्वेश्चन का? उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है 59 नंबर क्वेश्चन का, ये कह रहा है आपसे कि सिम्टम्स ऑफ डायबिटीज आर, जो डायबिटीज है, मधुमेह है जिसको शुगर बोलते हैं, उसके लक्षण क्या है? बहुमूत्रता और अतिपिपासा, वजन घटना, बार बार खाने का मन होना, या उपर्युक्त सभी। तो इन चारों में से राइट आंसर क्या हो जाएगा 59 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। अब आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपके पास 60 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि examples of food rich in dietary fibres, यानी कि आहारीय फाइबर से भरपूर पदार्थ कौन से हैं? आपके ऑप्शन है अंकुरित अनाज, छिलके सहित फल और सब्जियां, छिलका युक्त अनाज या सभी। तो इन चारों में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 60 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है 61 नंबर का क्वेश्चन कि scientific name of vitamin A, vitamin A का साइंटिफिक नेम क्या है, वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ऑप्शंस आपके सामने दिख रहे हैं, जो है एस्कॉर्बिक अम्ल, रेटिनॉल, कैल्सीफेरोल या साइनोकोबालामिन। तो इन चारों में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 61 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो ये हो जाएगा आपका retinal, option number B correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 62 नंबर का question, vitamin E rich foods are, vitamin E युक्त खाद्य पदार्थ कौन से हैं? आपके ऑप्शंस हैं कार्ड तेल, विटामिन ई कैप्सूल, जर्म तेल या उपर्युक्त सभी। तो इन चारों में से 62 नंबर क्वेश्चन के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है 63 नंबर क्वेश्चन कि फैक्टर्स अफेक्टिंग प्रेगनेंसी आर, गर्भावस्था को प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं? आयु और पोषण, हार्मोनल असंतुलन, धूम्रपान और तनाव का स्तर या सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आई होप सभी को पता होगा, उपर्युक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 64 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि घेंघा रोग किसकी कमी के कारण होता है? जो घेंघा रोग होता है वो किस चीज़ की कमी से होता है? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है आपका कैल्शियम, ऑप्शन नंबर बी है आपका आयरन, ऑप्शन नंबर थ्री है आपका आयोडीन एंड डी है आपका जिंक। तो घेंघा नामक रोग आई थिंक आप सभी को पता होगा कि किसके कारण होता है, तो ये होता है आयोडीन की कमी से, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है 65 नंबर क्वेश्चन की factors affecting growth and development of a child, बच्चे की वृद्धि और विकास को प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं? आपके ऑप्शन हैं गर्भावस्था के दौरान पोषण, आहार और पोषण, घर का वातावरण या सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए? तो 65 नंबर क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी।
बाकी अगर आप देखा जाए बच्चे की वृद्धि के लिए तो इसका जो बेटर ऑप्शन हो सकता है ना, वो हो सकता है आपका आहार और पोषण, क्योंकि यहाँ पे वृद्धि की बात हो रही है तो आहार और पोषण हो सकता है, ये दोनों में से कोई भी हो सकता है, आप देख लीजिए सकते हैं। मैक्सिमम केसेज में उपर्युक्त सभी आप लगा दोगे तो ज़्यादा सही माना जाएगा। Examples of trace elements are, trace element के उदाहरण क्या हैं? आयरन और आयोडीन, जिंक और क्लोरीन, आयोडीन और जिंक या उपर्युक्त सभी। तो इन चारों में से 66 नंबर क्वेश्चन के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। अब आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपके पास 67 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे कि फंक्शंस ऑफ वाटर आर, जल के कार्य हैं। जल के कार्य क्या हैं? आपके ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपके पास रक्त में ऑक्सीजन पहुंचाना, आवश्यक पोषक तत्वों का परिवहन, त्वचा के कायाकल्प में मदद करना या उपर्युक्त सभी। तो इन चारों में से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इन चारों में जो आपका राइट आंसर होगा ना 67 नंबर क्वेश्चन के लिए, वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है red colour of blood is due to the presence of, जो हमारे खून में, हमारे रक्त में लाल रंग होता है किसकी उपस्थिति के कारण होता है? आपके ऑप्शन है हीम, जस्ता, तांबा, कैल्शियम। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका, आपको पता होगा रक्त का रंग जो है लाल होता है हीमोग्लोबिन के कारण, तो इसी का शॉर्ट फॉर्म लिखा हुआ है हीम। अगला क्वेश्चन है आपके पास bones are majorly made up to, हड्डियाँ मुख्य रूप से किससे बनती हैं? आपके ऑप्शन हैं आयरन और पोटेशियम से, कैल्शियम से, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से या जस्ता से। तो इन चारों में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 69 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो 69 नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हड्डियाँ मैक्सिमम ही जो होते हैं वो कैल्शियम से बनते हैं। अगला क्वेश्चन है 70 नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे obesity is an example of, मोटापा किस चीज का उदाहरण है? अतिपोषण का, कुपोषण का, उचित पोषण का या सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पर देखो उपर्युक्त सभी सही नहीं हो रहा है, तो कहीं ना कहीं एक परसेंट जो मैंने बोला 99% होते हैं, एक परसेंट कहीं ना कहीं एक्सेप्शन होता ही है। तो मोटापा ज़्यादा खाने के कारण होता है, कम खाओगे तो कुपोषण होगा, उचित खाओगे तो ठीक ठाक रहोगे, तो अति पोषण के कारण मोटापा हो जाता है। 71 नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपसे फैक्टर्स अफेक्टिव मील प्लानिंग, भोजन योजना को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? आपके ऑप्शन है परिवार के सदस्यों की संख्या, आर्थिक स्थिति, खाद्य पदार्थों की उपलब्धता या सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा 71 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि भोजन के योजना को प्रभावित करने वाले कारक ये भी हो सकते हैं, किसी के घर में अगर दो बंदे हैं तो और अच्छा खाना बना सकते हैं, किसी के 100 हैं तो नहीं बना सकते। आर्थिक स्थिति, भाई पैसे हैं तो भाई 100 हैं तो भी बना सकता है, खाद्य पदार्थों की उपलब्धता आपके पास है तो भी बन सकता है। तो वो चीज़ें सारी चीज़ें डिफाइन करती है कहीं ना कहीं। अगला क्वेश्चन है आपके पास diabetes occurring during pregnancy is called, गर्भावस्था के दौरान होने वाले डायबिटीज को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है टाइप 1, टाइप 2, गर्भावधि या उपर्युक्त सभी। तो इन चार उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इन चारों में राइट आंसर क्या हो जाएगा 72 नंबर क्वेश्चन का? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं, क्योंकि गर्भावस्था में जो जो है आपका डायबिटीज़ होता है उसको कहते हैं गर्भकालीन डायबिटीज। 73 नंबर क्वेश्चन है आपके पास, typhoid is cause due to. Typhoid किसके कारण होता है? आपके ऑप्शंस हैं एस थाइफी के कारण, मच्छर के कारण, मक्खियों के कारण या इनमें से सभी। तो 73 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number first, S typhi की वजह से जो है टाइफाइड नाम का रोग होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 74 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि rice and wheat are good example. चावल और गेहूं किसके अच्छे उदाहरण है? प्रोटीन के, वसा के, कार्बोहाइड्रेट के, विटामिन और खनिज लवण के। तो राइट आंसर हो जाएगा 74 नंबर क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट प्रोटीन के। अगला क्वेश्चन है आपके पास, example of root vegetables are. जड़ वाली सब्जियों के उदाहरण क्या है? आपके ऑप्शन है आलू और गाजर, सलजम और मूली, टमाटर और बैगन या दोनों, ए और बी दोनों। तो देखो यार, जमीन में रहने वाले आलू भी है, गाजर भी है, सलजम भी है, मूली भी है, तो ए और बी दोनों आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आज की वीडियो में आज भी हम 25 क्वेश्चन ही कवर कर रहे हैं, 75 तक इस वीडियो में हम कवर कर रहे हैं, 76 से हम अगले वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आई होप वीडियो तुम्हें पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए, पहली बार चैनल पे आए तो please visit the channel, if you think it is valuable तो आपको सब्सक्राइब करनी चाहिए। एंड, uh, मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में इसके आगे वाले पार्ट के साथ। Bye bye.